बच्चों, इस अध्याय में हम पढ़ने वाले हैं समांतर श्रेणी। लेकिन समांतर श्रेणी को पढ़ने के पहले हम देखेंगे कि अनुक्रम क्या होता है, फिर अनुक्रम के बाद देखेंगे कि वास्तविक अनुक्रम क्या होता है, फिर देखेंगे कि श्रेणी और फिर श्रेणी से श्रेणी कैसे प्राप्त करते हैं, इसे हम देखेंगे। चलिए आगे चलते हैं अध्याय में।
अनुक्रम या सीक्वेंस। तो पहले हम जानते हैं अनुक्रम शब्द का अर्थ क्या होता है। इसका शाब्दिक अर्थ होता है क्रमबद्धता। इसका गणित में उपयोग करने के लिए हम तीन अलग-अलग परिभाषाओं को देखेंगे। और फिर पहला है सामान्य परिभाषा। वस्तुओं की किसी क्रमिक सूची को अनुक्रम कहते हैं। अनुक्रम में क्रम का महत्व है, जबकि समुच्चय में क्रम का महत्व नहीं होता है। अनुक्रम में एक ही अवयव अलग-अलग स्थानों पर आ सकते हैं। यह एक सामान्य परिभाषा है। अब दूसरी परिभाषा पर चलते हैं। संख्याओं के उस समूह को अनुक्रम कहते हैं जिसमें संख्याओं को किसी क्रम में एक निश्चित नियम के अनुसार रखा गया हो। इस प्रकार के समूह के अवयव अनुक्रम के पद कहलाते हैं। उदाहरण एक, तीन, पांच, सात इत्यादि। इस समूह में देखा जाए तो प्रत्येक पद अपने पूर्व पद से दो अधिक है, अर्थात एक में जब दो जोड़ेंगे तो मिलेगा तीन, तीन में दो जोड़ेंगे तो मिलेगा पांच और पांच में दो जोड़ेंगे तो मिलेगा सात। तो इस प्रकार आगे यह क्रम बढ़ता जाएगा। दूसरा उदाहरण बीस, अठारह, सोलह, चौदह इत्यादि। तो इस समूह में प्रत्येक पद अपने पूर्व आने वाले पद से दो कम है, अर्थात बीस में हम दो घटाएंगे तो मिलेगा अठारह, अठारह में दो घटाएंगे तो मिलेगा सोलह, सोलह में दो घटाएंगे तो मिलेगा चौदह। इस तरीके से आगे भी इस अनुक्रम के पद प्राप्त किए जा सकते हैं। तीसरा उदाहरण देखते हैं, चार, आठ, सोलह, बत्तीस इत्यादि। तो इस समूह में प्रत्येक पद अपने पूर्व पद का दुगुना है, अर्थात चार में दो का गुणा करेंगे तो आठ आएगा, आठ में दो का गुणा करेंगे तो सोलह आएगा, सोलह में दो का गुणा करेंगे तो बत्तीस आएगा। इस तरीके से आगे इस अनुक्रम के पद प्राप्त किए जा सकते हैं। अब चलते हैं तीसरी परिभाषा पर। अनुक्रम एक फलन है जिसका प्रांत या फिर डोमेन प्राकृत संख्याओं का समुच्चय कैपिटल एन है। इसके अवयवों को A1, A2, A3 इत्यादि से प्रदर्शित किया जाता है, जहां पर एक, दो, तीन इत्यादि अवयवों की स्थिति को प्रदर्शित करता है। A1 का अर्थात है पहला पद, A2 का अर्थात है दूसरा पद, A3 का अर्थ है तीसरा पद। इसी प्रकार से यदि an लिखा है तो उस अनुक्रम का वह nवां पद होगा। उदाहरण देखते हैं, यदि an equal to two n plus six हो तो यह एक परिभाषा दी गई है अनुक्रम की। N के स्थान पर हम पूर्णांक संख्या एक, दो, तीन, चार इत्यादि जब रखते जाएँगे तो हमें उस अनुक्रम का पद प्राप्त होता जाएगा। चलिए देखते हैं। N equal to one put करेंगे तो मिलेगा a one equal to two into one plus six. Solve करेंगे या हल करेंगे तो आपको मिलेगा एट। तो इस प्रकार इस अनुक्रम का पहला पद जो है वो एट है। N equal to जब टू रखेंगे तो मिलेगा a two equal to two into two plus six. इसे हल करेंगे तो मिलेगा four plus six equal to ten. तो इस प्रकार इस अनुक्रम का दूसरा पद है टेन। अब इसमें n equal to three रखेंगे तो हमें मिलेगा a three equal to two into three plus six equal to six plus six equal to twelve. अर्थात इस अनुक्रम का जो तीसरा पद है वो है ट्वेल्व। अब n equal to जब फोर रखेंगे तो मिलेगा a four equal to two into four plus six equal to eight plus six equal to fourteen. अर्थात इस अनुक्रम का जो चौथा पद है वो है चौदह, या फिर फोर्थ टर्म जो है ये फोर्टीन है। इसी प्रकार यदि हम n equal to twenty रखेंगे तो हमें a twenty मिलेगा, अर्थात इस अनुक्रम का बीसवां पद इक्वल टू होगा two into twenty plus six equal to forty plus six equal to forty six. तो यदि इस अनुक्रम का बीसवां पद पूछा जाए तो हमें मिल गया फोर्टी सिक्स या फिर छियालीस। तो इस प्रकार जो अनुक्रम हमें प्राप्त हुआ है वह है आठ, दस, बारह, चौदह इत्यादि। वास्तविक अनुक्रम या रियल सीक्वेंस, ऐसा अनुक्रम जिसका परिसर, परिसर अर्थात रेंज, एक ऐसा अनुक्रम जिसका परिसर वास्तविक संख्याओं के समुच्चय आर का उपसमुच्चय हो, वास्तविक अनुक्रम कहलाता है। इसे संकेत रूप में लिख सकते हैं f is a function, is a function which is from n to a where a is a subset of R। अर्थात s एक ऐसा फलन है जिसका कि प्रांत या डोमेन कैपिटल N है, वास्तविक संख्याओं का समुच्चय है, और इसका जो कोडोमेन है, इसका जो रेंज है वो A है, और A वास्तविक संख्याओं के समुच्चय का एक उपसमुच्चय है। तो इसे कह सकते हैं वास्तविक अनुक्रम एक ऐसा फलन है जिसका डोमेन कैपिटल N तथा रेंज कैपिटल R का उपसमुच्चय होता है। उदाहरण a n equal to n upon n square plus one, ये एक वास्तविक अनुक्रम है। यदि इसे इसके हमें प्रथम तीन पद ज्ञात करने कहा जाए तो हम n equal to one put करेंगे तो हमें मिलेगा a one equal to one upon one square plus one equal to one upon two. अर्थात इस अनुक्रम का जो पहला पद है ये वन अपॉन टू है। N equal to जब टू पुट करेंगे तो हमें मिलेगा a two equal to two upon two square plus one. Solve करेंगे तो मिल जाएगा a two equal to two upon five. ये इसका दूसरा पद है। एन इक्वल टू जब थ्री पुट करेंगे तो यहाँ पर हमें मिलेगा a three equal to three upon three square plus one. Solve करने पर मिलेगा a three equal to three upon ten. तो इस तरीके से यह अनुक्रम है one upon two, two upon five, three upon ten and so on. श्रेणी या सीरीज, यदि a one, a two, a three, a n, यदि a one, a two, a three and so on, then a n and then dot dot dot, इसका अर्थ है कि ये जो डॉट है इसके स्थान पर कुछ और पद है, तो ए एन के पहले कुछ और पद है और ए एन के बाद भी कुछ और पद है। यदि यह एक अनुक्रम है तो व्यंजक a one plus a two plus a three plus a four and so on plus a n plus and so on, यह एक श्रेणी है। अर्थात यदि सीक्वेंस हमें a one, a two, a three जो पद हमें दिए गए हैं, यदि इसे हम योग के द्वारा या फिर ऋण चिन्ह के द्वारा इनको जोड़ दिया जाए या घटा करके कोई एक व्यंजक प्राप्त किया जाए तो यह श्रेणी कहलाएगी। इसकी दूसरी परिभाषा कुछ इस प्रकार हो सकती है, किसी अनुक्रम के पदों को धन चिन्ह अथवा ऋण चिन्हों द्वारा संबंधित करने पर श्रेणी प्राप्त होती है। उदाहरण one plus three plus five plus seven and so on. दूसरा उदाहरण twenty plus eighteen plus sixteen plus fourteen and so on. तीसरा उदाहरण one by two plus one by five plus one by eight plus one by eleven and so on. इसका मतलब है कि इसके आगे भी और पद हो सकते हैं। परिमित एवं अपरिमित श्रेणी, फाइनाइट एंड इनफाइनाइट सीरीज। किसी अनुक्रम के पदों की संख्या के आधार पर कोई श्रेणी परिमित या अपरिमित होती है। तो पहला श्रेणी है परिमित श्रेणी या फिर फाइनाइट सीरीज। वह श्रेणी जिसमें पदों की संख्या सीमित या परिमित हो, परिमित श्रेणी कहलाती है। उदाहरण के तौर पर पहला उदाहरण one plus two plus three up to n, अर्थात एन पदों तक अगर इसे योग लिखा जाए तो यह एक परिमित श्रेणी है। दूसरा उदाहरण a plus a plus b plus a plus two b plus up to n पदों तक या फिर एन पदों तक, तो इसमें भी पदों की संख्या जो है वो सीमित है, अर्थात एन है यहाँ पर, तो इस प्रकार यह परिमित श्रेणी हुआ। दूसरा अपरिमित श्रेणी या फिर अनंत श्रेणी, इनफाइनाइट सीरीज। वह श्रेणी जिसमें पदों की संख्या असीमित हो, अपरिमित या अनंत श्रेणी कहलाता है। उदाहरण के तौर पर a plus a r plus a r square and so on. ये डॉट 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 लगा हुआ है, इसका मतलब है कि इसके आगे भी पद हैं लेकिन पदों की संख्या सीमित नहीं है।
दूसरा उदाहरण, समप्राकृत संख्याओं का अनुक्रम। Two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen and so on. तो इसके बाद भी आगे हमें पद प्राप्त होते रहेंगे। तो ये भी एक अपरिमित या अनंत श्रेणी का उदाहरण है।
समप्राकृत संख्याओं का अनुक्रम। तो प्राकृत संख्याओं का अनुक्रम कुछ इस प्रकार होगा। दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह इत्यादि। तो ए वन अर्थात पहला पद अनुक्रम का ये दो है, तो इसे हम लिख सकते हैं दो गुना एक। ए टू अर्थात दूसरा पद चार, तो इसको हम लिख सकते हैं दो गुना दो। ए थ्री अर्थात तीसरा पद, तो इसको हम लिख सकते हैं दो गुना तीन। चौथा पद को लिख सकते हैं A four equal to eight है ये, तो दो गुना चार। ए फाइव पांचवा पद है, इसे हम लिख सकते हैं दो गुणित पाँच। तो इस प्रकार आगे भी हमें पद प्राप्त होंगे। तो ध्यान दीजिए कि यहाँ पर जो दो है वो प्रत्येक पद पर स्थित है और क्रम की संख्या के अनुसार ये एक, दो, प्रथम पद में एक, द्वितीय पद में दो, तृतीय पद में तीन, चौथे पद में चार, पांचवें पद में पाँच। तो इस प्रकार हमें एनवा पद जो मिलेगा ए एन इक्वल टू ये हमें मिलेगा two N, two into N. पहले पद में टू तो है, अंत में जो पद होता है वो पद संख्या के बराबर होता है। तो इस प्रकार इसका जो एनवा पद होगा ये हमें मिलेगा टू एन, अर्थात A N equal to two N जो है ये एक सीक्वेंस या एक अनुक्रम है जो कि समप्राकृत संख्याओं को दर्शाता है।
विषम प्राकृत संख्याओं का अनुक्रम एक, तीन, पांच, सात, नौ, ग्यारह इत्यादि। तो इस अनुक्रम का जो एनवा पद है इसे हम लिख सकते हैं A N equal to two N minus one. चौथा है फिबोनाची अनुक्रम या फिबोनाची सीक्वेंस। तो इस सीक्वेंस की खास बात यह है कि इसका पहला पद शून्य, दूसरा पद एक होता है और इसके बाद की जो परिभाषा है या फिर इसके बाद का जो पद है वो पूर्व दो पदों का योगफल होता है। चलिए देखते हैं ये क्या होता है। Zero one one two three five eight thirteen twenty one thirty four fifty five and so on. तो इसकी परिभाषा कुछ इस प्रकार लिखी जाती है। एफ जीरो अर्थात पहला पद, F zero equal to zero, F one अर्थात पहला पद, तो ये F one equal to one और F N equal to F N minus one plus F N minus two.
for all n is greater than one. तो ये एफ एन जो है वो एन के उन मानों के लिए सत्य है जो एक से बड़ा है। तो इस प्रकार हम यह कह सकते हैं कि फिबोनाची अनुक्रम के प्रथम दो पद शून्य और एक है और शेष पद अपने से पहले दो पदों का योग होता है।
तो फिबोनाची सीरीज में दिया गया कि एफ ज़ीरो अर्थात फिबोनाची सीरीज या अनुक्रम का पहला पद जो है शून्य है, एफ वन अर्थात इसका दूसरा पद है ये एक है, और एफ एन ये लिखा गया F n minus one plus F n minus two for all n is greater than one. तो एन का मान यदि एक से अधिक है तो हम इस परिभाषा का उपयोग करेंगे। तो इस प्रकार जो श्रेणी हमें प्राप्त हो रहा है ये है शून्य और फिर एक। एफ एन जब एन इक्वल टू यदि हम दो रखेंगे, एन का मान जब एक से बड़ा है तब हम इस परिभाषा का उपयोग करेंगे। तो जब दो है तो लिखेंगे F two equal to F two minus one F one plus F two minus two zero. F one का मान है एक, एफ जीरो का मान है जीरो, अर्थात एक। तो इस तरीके से ये फिबोनाची अनुक्रम का जो तीसरा पद है यह हमें मिल रहा है एक। एन इक्वल टू जब थ्री पुट करेंगे, यहाँ पर एन के बराबर तीन रखेंगे तो मिलेगा F three equal to F three minus one two, फिर थ्री माइनस टू वन, तो ये एफ वन। एफ टू का मान है एक, एफ वन का मान है एक, मिल गया दो। तो इस तरीके से इसका अगला पद हमें मिल गया दो। एन इक्वल टू जब चार रखेंगे तो मिल जाएगा F four equal to four minus one three F three plus four minus two two, तो एफ टू। एफ थ्री का मान हमें मिला टू, एफ टू का मान मिला वन, तो two plus one three. N equal to जब फाइव रखेंगे तो मिलेगा F five equal to F four plus F three. F four का मान है थ्री, एफ थ्री का मान है टू इक्वल टू फाइव। तो इस प्रकार टू के बाद ये थ्री और थ्री के बाद फाइव। देखिए पहला और दूसरा पद फिक्स है, अर्थात पहला पद जीरो दूसरा पद एक। तो जीरो और वन को ऐड करेंगे तो मिलेगा वन, फिर वन और वन को ऐड करेंगे तो मिलेगा टू, टू और वन को ऐड करेंगे तो मिलेगा थ्री, टू और थ्री को ऐड करेंगे मिलेगा फाइव, फाइव और थ्री को ऐड करेंगे तो आपको मिल जाएगा एट, और एट और फाइव को ऐड करेंगे तो मिल जाएगा थर्टीन। तो इस तरीके से यह अनुक्रम आगे बढ़ता जाएगा और यही है फिबोनाची अनुक्रम।
तो यदि इसे टाइलिंग स्क्वायर के द्वारा दिखाया जाए तो वो कुछ इस प्रकार होगा। जो सबसे छोटा बॉक्स दिखाई दे रहा है ये वन यूनिट है, उसके बगल में भी वन यूनिट, इन दोनों को सम करेंगे तो मिलेगा टू, और टू और वन को ऐड करने से हमें मिल रहा है थ्री, थ्री, टू और थ्री को ऐड करने से मिल रहा है फाइव, और फाइव और थ्री को ऐड करने से मिल रहा है एट, और एट और फाइव को ऐड करने से मिल रहा है थर्टीन, और एट और थर्टीन को ऐड करने से मिल रहा है ट्वेंटी वन। इसी तरीके से फिबोनाची अनुक्रम को कुछ स्पाइरल के द्वारा भी दर्शाया जा सकता है, जो कि कुछ इस प्रकार है।
श्रेणी या प्रोग्रेशंस। श्रेणी के पदों को जब विशेष प्रतिबंधों के द्वारा लिखा जाता है तो उसे श्रेणी कहते हैं। प्रत्येक श्रेणी श्रेणी होती है, किंतु प्रत्येक श्रेणी श्रेणी नहीं होती। इसे आगे हम समझेंगे।
प्रश्न में कहा गया है कि अनुक्रम के प्रथम पांच पद लिखिए। जब अनुक्रम की जो परिभाषा है वो कुछ इस प्रकार दी गई है, A N equal to N minus three upon four. N का मान वन टू थ्री फोर फाइव रखते जाएंगे तो हमें पद मिलता जाएगा। जब इस परिभाषा में एन इक्वल टू वन रखेंगे तो हमें प्रथम पद मिलेगा ए वन। एन के स्थान पर वन रख रहे हैं, एन वन और फिर ये minus three upon four, solve करेंगे तो मिलेगा minus two upon four equal minus one upon two. ये इस अनुक्रम का पहला पद है। एन इक्वल टू जब टू रखेंगे तो मिलेगा ए टू और फिर equal to two minus three upon four, two minus three करेंगे तो मिल जाएगा माइनस वन और ये अपॉन फोर। तो ये इस अनुक्रम का द्वितीय पद है। एन इक्वल टू जब थ्री रखेंगे तो मिलेगा A three equal to, N के जगह रखेंगे थ्री तो three minus three upon four, zero upon four equal to zero. N equal to जब फोर पुट करेंगे या एन इक्वल टू फोर रखेंगे तो मिलेगा ए फोर, एन के स्थान पर रखेंगे फोर तो four minus three upon four equal to one upon four. N equal to five जब रखेंगे तो मिल जाएगा A five equal to five minus three upon four equal to two upon four. या और सरल करें तो इसे लिख सकते हैं आप वन अपॉन टू। तो इस तरीके से हमें जो अनुक्रम चाहिए था या इस परिभाषा के अनुसार यह अभिष्ट अनुक्रम इस प्रकार है। पहला minus one by two, minus one upon four, फिर ज़ीरो, फिर वन अपॉन फोर, फिर वन अपॉन टू। तो चूंकि पांच पद ज्ञात करने कहा गया था तो ये पांच पद यह है। अनुक्रम A N equal to N upon N plus one, इसके प्रथम पांच पद हमें ज्ञात करना है। तो एन इक्वल टू वन रखने पर हमें मिलेगा ए वन अर्थात पहला पद। एन के स्थान पर वन रखिए, one upon one plus one equal to ये one upon two. N equal to जब टू पुट करेंगे तो आपको मिलेगा ए टू अर्थात दूसरा पद। एन के स्थान पर रखिए टू, तो ये two upon two plus one, तो ये मिल जाएगा टू अपॉन थ्री। तो ये जो टू अपॉन थ्री है ये इस अनुक्रम का दूसरा पद है।
एन इक्वल टू जब थ्री रखेंगे तो मिलेगा A three equal to three upon three plus one equal to three upon four. N equal to four जब रखेंगे तो अनुक्रम का चौथा पद मिलेगा मिलेगा four upon four plus one equal to four upon five. और पांचवा पद एन इक्वल टू फाइव रखने पर प्राप्त होगा A five equal to five upon five plus one equal to five upon six. तो इस तरीके से जो अनुक्रम हमें चाहिए था, अभिष्ट अनुक्रम, ये है one upon two, two upon three, three upon four, four upon five और फिर फाइव अपॉन सिक्स। तीसरा प्रश्न है A N equal to minus one का power n minus one into five का पावर एन प्लस वन। ये सीक्वेंस की या अनुक्रम की परिभाषा दी गई है। इसमें भी हमें प्रथम पाद, प्रथम पांच पद ज्ञात करना है। तो जब n इक्वल टू वन रखेंगे तो प्रथम पद मिलेगा ए वन माइनस वन का पावर वन माइनस वन और ये फाइव का power one plus one, minus one का पावर ज़ीरो और ये फाइव का पावर टू। किसी भी संख्या का घात यदि शून्य हो तो इक्वल टू वन के बराबर होता है या वन होता है। किसी भी संख्या का घात यदि शून्य हो तो वह एक होता है। तो एक से पाँच का घात दो अर्थात पच्चीस का गुणा करेंगे तो मिलेगा आपको पच्चीस। एन इक्वल टू जब टू रखेंगे तो मिलेगा A two equal to minus one का power two minus one into five का power two plus one. Two minus one करेंगे मिलेगा वन, तो माइनस वन का घात या पावर जो है यह विषम संख्या है, इसलिए मिलेगा माइनस वन। और पाँच का गुणा आप तीन बार करेंगे तो मिल जाएगा एक सौ पच्चीस। तो इन दोनों का जब गुणा करेंगे तो आपको मिल गया minus one twenty five. N equal to जब थ्री पुट करेंगे तो आपको मिलेगा ए थ्री माइनस वन का पावर थ्री माइनस वन और फाइव का पावर थ्री प्लस वन। तो थ्री माइनस वन मिल जाएगा टू, माइनस वन का पावर टू करेंगे तो आपको मिलेगा प्लस वन और फिर ये फाइव का पावर फोर। सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा six twenty five. N equal to जब फोर पुट करेंगे तो मिलेगा A four equal to minus one का पावर फोर माइनस वन और फिर फाइव का power four plus one. Four minus one three, जो कि ऑड नंबर या विषम संख्या है, तो माइनस वन का पावर थ्री आपको मिलेगा माइनस वन और फिर फाइव का पावर फाइव। जब इसे सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा minus three one two five. N equal to five.
तो मिलेगा a five equal to minus one का power five minus one into five का power five plus one, minus one का पावर फोर, फोर जो है ये सम संख्या है तो माइनस वन का पावर फोर करेंगे तो मिलेगा प्लस वन इंटू फाइव का पावर सिक्स, इसे सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा वन फाइव सिक्स टू फाइव। तो ये हमें जो अनुक्रम ज्ञात करना था वो हमें प्राप्त हो चुका है। तो इस तरीके से हम लिखेंगे अभिष्ट अनुक्रम, पहला है 25, दूसरा है ऋण 125, तीसरा है छः सौ एक, छः सौ पच्चीस, चौथा है ऋण 3125 और फिर 15625। ये अनुक्रम है जो हमें ज्ञात करना था। अगला प्रश्न दिया गया है, यदि a n equal to four n minus three हो तो ए सेवनटीन ज्ञात कीजिए। तो दिया गया है a n equal to four n minus three, a seventeen ज्ञात करना है तो एन इक्वल टू सेवनटीन रखेंगे तो आपको प्राप्त होगा a seventeen equal to four into seventeen minus three, तो ये मिल जाएगा sixty eight minus three, solve करेंगे तो मिल जाएगा सिक्सटी फाइव। इसमें तीसरा प्रश्न, यदि a n equal to n square upon two का पावर एन हो तो ए सेवन ज्ञात कीजिए। तो दिया गया है a n equal to n का पावर टू अपॉन टू का पावर एन, तो एन इक्वल टू जब आप सेवन रखेंगे तब आपको मिलेगा a seven, a seven equal to n seven इसका पावर टू अपॉन टू का पावर एन अर्थात सेवन। सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा forty nine upon one twenty eight. अगला प्रश्न दिया गया है, माना अनुक्रम ए एन की परिभाषा a one equal to minus one है और ए एन जो है ये a n minus one upon n है, जहां पर एन का मान दो से बड़ा या दो के बराबर है। तो अनुक्रम के पांच पद ज्ञात कीजिए एवं संगत श्रेणी लिखिए।
चलिए हल करते हैं। दिया है कि a one equal to minus one है और a n equal to a n minus one upon n है और जब n का मान दो या दो से अधिक है। तो इस परिभाषा में n इक्वल टू टू रखने पर हमें मिल जाएगा ए टू अर्थात दूसरा पद ए टू माइनस वन मिल जाएगा वन अपॉन एन और n का मान है टू और ए वन का मान है माइनस वन तो इस तरीके से आपको इस अनुक्रम का दूसरा पद मिल गया माइनस वन बाई टू और n इक्वल टू जब थ्री रखेंगे तो आपको मिल जाएगा a three a three equal to three minus one तो मिल जाएगा टू तो ये ए टू अपॉन थ्री और ए टू का मान है माइनस वन बाई टू और ये वन अपॉन थ्री सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा minus one by six. N equal to जब फोर रखेंगे तो मिल जाएगा a four equal to a four minus one three मिल गया ए थ्री अपॉन एन और एन का मान है फोर। ए थ्री का मान है माइनस वन बाई सिक्स और ये है वन बाई फोर। सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा minus one upon twenty four. N equal to जब फाइव पुट करेंगे तो मिल जाएगा a five equal to a five minus one तो मिल जाएगा a four upon five. A four का मान है minus one upon twenty four और ये वन बाई फाइव। सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा minus one upon one twenty. तो हमें जो अनुक्रम चाहिए था, अभिष्ट अनुक्रम, ये है माइनस वन, फिर माइनस वन बाई टू, फिर माइनस वन बाई सिक्स, फिर minus one by twenty four और फिर minus one by one twenty. और यदि इसके संगत हमें श्रेणी लिखने कहा जाए तो हम लिखेंगे minus one, minus one by two, minus one by six, minus one by twenty four, minus one by one twenty. ये श्रेणी है जो हमें लिखनी थी।